Hello friends, my name is Ritesh Agarwal and I welcome you all to the Decoded series. We will be talking about Dam Safety Bill today. Okay, तो आप सबको पता है विंटर सेशन चल रहा है, बहुत सारे बिल्स आए हैं और एक खास बिल जो न्यूज़ में था वो था dam safety bill. इसकी इम्पोर्टेंस इसलिए भी बढ़ जाती है क्योंकि हाल ही में मुल्ला पेरियार डैम को लेकर के काफ़ी कॉन्फ्लिक्ट हुआ था। तो dam safety bill के सारे फीचर्स और उसकी नीड, उससे रिलेटेड कंसर्न्स, हम ये सब कुछ आज डिटेल में कवर करेंगे। तो let's get started with the dam safety bill. Okay, you would have seen this article in the Hindu about Dam Safety Act. So Rajya Sabha has recently passed the Dam Safety Bill. Lok Sabha में ऑलरेडी पास हो चुका था ये बिल 2 अगस्त 2019 में, और राज्यसभा ने हाल ही में इस बिल को पास कर दिया है। So let's look at the features or the highlights of Dam Safety Bill. The bill proposes to help all states and union territories to adopt uniform dam safety procedures. इसका मतलब क्या है? बेसिकली हम ये बात करें, जितने भी स्टेट्स हैं और यूटीज़ हैं वहाँ पर डैम सेफ्टी के फ़िलहाल अलग अलग प्रोसीजर्स हैं। हम क्या चाह रहे हैं कि सबके एक यूनिफॉर्म प्रोसीजर बन जाए जो अक्रॉस इंडिया फॉलो हो। ठीक है, किन डैम्स पे अप्लाई होगा? उन डैम्स में ये प्रपोज किया गया है जिसकी हाइट 15 मीटर्स से ज़्यादा है या बिटवीन 10 टू 15 मीटर्स है, यानी बेसिकली 10 मीटर्स से ज़्यादा अगर डैम की हाइट है तो ये प्रोविजंस अप्लाई होंगे। ठीक है, बेसिकली जो ऑब्जेक्टिव है वो डैम सेफ्टी से जुड़ा हुआ है। तो डैम सेफ्टी आप कैसे इंश्योर कर सकते हैं? जब आप रेगुलर उसकी सर्वाइलेंस करें, उसे रेगुलरली मॉनिटर करें, प्रॉपर जो उसकी रिपेयर्स एंड मेंटेनेंस हो वो हो, and there is someone who is accountable for all that. तो ये सारे प्रोविजंस को इंश्योर करता हुआ ये dam safety bill है। अब देखो, इसमें तीन इंपॉर्टेंट बॉडीज के बारे में बात की है। अगर आप ये समझ गए तो जीवन आपके लिए काफ़ी आसान हो जाएगा। पहला जो बॉडी बात की गई है वो है नेशनल डैम सेफ्टी कमेटी। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं national committee on dam safety. इस कमेटी का बेसिक काम यह है कि डैम सेफ्टी के लिए जो अलग अलग पॉलिसीज बनाना, ठीक है, आइडियाज जनरेट करना, ठीक है। So basically it will evolve dam safety policies and recommend necessary regulations. Again, इसका आइडिया रेकमेंड करना है, इंप्लीमेंट करना इसका काम नहीं है। ठीक है, उसके लिए एक दूसरी बॉडी है। तो यहां आपको याद रखना है national committee on dam safety, it is a committee. ठीक है, <clears throat> तो कमेटी का क्या काम करना है? To evolve dam safety policy. इस कमेटी का टेन्योर 3 साल होगा और इस कमेटी के मेंबर्स कौन होंगे? जो chairman of central water commission होगा वो इसका एक मेंबर होगा। 10 मेंबर्स इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट से होंगे, 7 मेंबर्स इसमें स्टेट गवर्नमेंट से होंगे और 3 इसमें एक्सपर्ट्स होंगे जो डैम सेफ्टी से जुड़े होंगे। तो हमें क्या याद रखना है कॉम्पोजिशन में? एक chairman of central water commission होगा, Maximum 10 member central government से होंगे, मैक्सिमम 7 मेंबर स्टेट गवर्नमेंट से होंगे और 3 इसमें एक्सपर्ट मेंबर्स होंगे। क्या है ये डैम सेफ्टी कमेटी, <clears throat> जिसका काम क्या है? To evolve policies for dam safety and recommend regulations. Again recommend advisory role है, ठीक है। दूसरी जो बॉडी होगी वो होगी नेशनल डैम सेफ्टी अथॉरिटी। अब देखो, वो थी national committee on dam safety, वो एक कमेटी थी, ये अथॉरिटी है। जब अथॉरिटी आ गई मतलब अब आप उन सजेशंस को, उन पॉलिसीज को, उन रिकमेंडेशंस को इंप्लीमेंट कर सकते हो जो डैम सेफ्टी कमेटी ने आपको रिकमेंड किए थे, उनको अब इंप्लीमेंट किया जा सकता है। कौन इंप्लीमेंट करेगा? National dam safety authority. It will be a regulatory authority which will implement the policy guidelines and standards for dam safety. तो जो भी कमेटी के रिकमेंडेशंस आएंगे उनको इंप्लीमेंट करने की जिम्मेदारी किसी की होगी? नेशनल डैम सेफ्टी अथॉरिटी की। <clears throat> इसके हेडक्वार्टर्स दिल्ली में होंगे and it will be headed by officer which will not be below the rank of additional secretary, which means it will be headed by a very senior officer and headquarters will be in New Delhi. अच्छा, अब जो तीसरी अथॉरिटी है, ये तो हमने बात की एक नेशनल डैम सेफ्टी कमेटी की जो पॉलिसीज रेकमेंड करेगी, एक नेशनल डैम सेफ्टी अथॉरिटी की जो पॉलिसीज को इंप्लीमेंट करेगी, और फिर एक state level dam safety organisation होगा जिसका भी काम डैम सेफ्टी से जुड़ा होगा। अब ये जो भी है, क्योंकि अलग अलग स्टेट्स में अलग अलग डैम्स मेंटेन किए गए हैं, लार्जली स्टेट्स के कंट्रोल में आज भी, तो इसका काम होगा डैम से related day to day data collect करना, ठीक है। It will investigated and gather data for proper review and study of various features of the design, construction, repair and enlargement of data, dam supervisors, <coughs> reservoirs and appurtenant structures. Basically इसका मतलब क्या है, डैम से रिलेटेड, डैम के डिजाइन से रिलेटेड, डैम की प्रॉब्लम से रिलेटेड जो भी डेटा है वो नेशनल अथॉरिटीज के पास कहां से जाएगा? स्टेट डैम सेफ्टी ऑर्गेनाइजेशन से। तो हर स्टेट में एक डैम सेफ्टी ऑर्गेनाइजेशन बनेगा स्टेट गवर्नमेंट के अंडर, जिसका काम होगा उस डैम से रिलेटेड सारा डेटा कलेक्ट करना और ऊपर पास ऑन करना, ठीक है। It will report events such as dam failures to National Dam Safety Authority, also maintain records of major dam incidents. तो डैम से रिलेटेड सारा डेटा, इंफॉर्मेशन, रिपोर्ट्स जो है वो स्टेट डैम सेफ्टी ऑर्गेनाइजेशन करेगा। तो अभी हमने क्या देखा, तीन बॉडीज देखी हमने, एक नेशनल डैम सेफ्टी कमेटी जिसका काम क्या है, पॉलिसीज रेकमेंड करना, एक नेशनल डैम सेफ्टी अथॉरिटी जिसका काम क्या है, उन पॉलिसीज को इंप्लीमेंट करना, तीसरा स्टेट डैम सेफ्टी ऑर्गेनाइजेशन जिसका काम क्या है, नेशनल लेवल तक वो डेटा पास ऑन करना। अच्छा, अब डैम ओनर्स की क्या ऑब्लिगेशंस हैं? देखो, डैम ओनर्स को एक डैम सेफ्टी यूनिट बनानी पड़ेगी। जितने भी ओनर्स ऑफ स्पेसिफाइड डैम्स हैं उनको एक डैम सेफ्टी यूनिट बनानी होगी। This unit will inspect the dams before and after the monsoon session. तो इस डैम सेफ्टी यूनिट का बेसिकली एक बड़ा क्रिटिकल काम है, मेजर काम जो डैम सेफ्टी यूनिट का जो ग्राउंड वर्क है वो ये यूनिट करेगी। इनका काम होगा डैम्स को रेगुलरली इंस्पेक्ट करना कि भैया बरसात आने से पहले क्या पानी का लेवल है, बरसात आ रही है तो क्या पानी का लेवल है, ठीक है। <clears throat> इसके अलावा अगर कोई सीज्मिक एक्टिविटी है, अर्थक्वेक है, किसी और तरह का मेजर साइक्लोन है, कुछ इस तरह का इवेंट है, तो भी डैम को मॉनिटर करने का काम इस डैम सेफ्टी यूनिट का होगा। इनको एक इमरजेंसी एक्शन प्लान भी बना के रखना पड़ेगा कि इनकेस डैम फेलियर हो जाए, इनकेस मान लो बांध टूट जाए तो क्या करेंगे, कैसे लोगों को सेव करेंगे, तो एक इमरजेंसी एक्शन प्लान इनके पास होना चाहिएगा। इसके अलावा ये रेगुलर डैम सेफ्टी इवैल्यूएशन भी करेंगे पैनल एक्सपर्ट्स के साथ मिलकर के। तो डैम की जो डे टू डे सेफ्टी की जिम्मेदारी होगी वो इस डैम सेफ्टी यूनिट की होगी, जो कि कौन बनाएगा, डैम ओनर्स। अब पनिशमेंट क्या है, अगर मान लो ये काम नहीं हुए तो क्या पनिशमेंट है? तो पनिशमेंट दो तरीके से हो सकती है, दो कामों की वजह से पनिशमेंट आपको मिल सकती है। पहली बात, obstructing a person in discharge of his function, मतलब कोई आदमी काम करने की कोशिश कर रहा है, आप उसको काम नहीं करने दे रहे हो, अगर इस तरह का कोई प्रॉब्लम है तो पनिशमेंट हो सकती है। या फिर आपने जो भी इंस्ट्रक्शंस, डायरेक्शंस, जो भी निर्देश गवर्नमेंट की जो गाइडलाइंस है उनको फॉलो नहीं किया है तो भी आपको पनिशमेंट हो सकती है। पनिशमेंट कितनी मिल सकती है? या तो 1 साल का पनिशमेंट मिल सकता है, या फिर फाइन हो सकता है, या फिर दोनों हो सकते हैं। और अगर आपकी गलती की वजह से लोगों की ज़िंदगी गई है तो ये 1 साल का पनिशमेंट 2 साल का भी हो सकता है। फाइन भी 1 लाख रुपए का मिनिमम है, इसको 2 लाख रुपए तक का फाइन किया जा सकता है। ठीक है, तो ये पनिशमेंट्स हैं। अब बात यह कि ऐसा बिल लाने की ज़रूरत क्या थी। देखो, हिंदुस्तान में एक बहुत बड़ा देश है हमारा और बहुत सारी नदियां हैं और बहुत सारे डैम्स हैं, ठीक है, और उन डैम्स में भी काफ़ी सारे बड़े डैम्स भी है। जैसा यहाँ पे दिया है कि हमारे पास तकरीबन 5254 बड़े डैम्स हैं, ठीक है, जो कि आज की तारीख में, और तकरीबन 450 डैम्स अंडर कंस्ट्रक्शन जो और ऐड हो जाएंगे, तो तकरीबन 6000 डैम्स के आसपास हमारे पास बड़े डैम्स हो जाएंगे। ठीक है, यूएसए और चाइना के बाद तीसरा नंबर हमारा है लार्ज डैम्स के मामले में। ठीक है, जब इतना बड़ा देश है, इतने सारे डैम्स हैं हमने बना रखे हैं, और आपको पता है कि डैम फेलियर का मतलब लाखों जिंदगियों का नुकसान, ठीक है, और करोड़ों अरबों की संपत्ति का नुकसान, तो फिर हमें इन डैम्स के प्रोटेक्शन के बारे में बिल्कुल सोचना बनता है। ठीक है, 75% of large dams are more than 25 years old, तो जो बड़े डैम्स हैं उनका 75%, अब आप सोचो 6000 डैम्स का 75% कितना हो गया। ठीक है, हम बात कर रहे हैं तकरीबन 4000 की, समवेयर अराउंड that. ठीक है, 75% of large dams are 25 years old and about 164 dams are more than 100 years old. इतने सारे डैम्स हैं जो तकरीबन 165 डैम्स का डेटा बता रहा है जो कि 100 साल से भी ज़्यादा पुराने हैं। ठीक है, और ऑलरेडी 42 डैम फेलियर्स हो चुके हैं, 42 बार ऐसा इंसिडेंट हो गया जब कोई ना कोई डैम फेलियर हुआ है। तो डेफिनेटली हमें जागने की ज़रूरत है, उस बारे में कुछ करने की ज़रूरत है। मुल्ला पेरियार डैम इश्यू से ये थोड़ा लाइमलाइट में आ गया है और dam safety bill उससे आ गया। अब एक कंसर्न जो इसमें रेस किया गया है वो ये है कि जो डैम वाला मैनेजमेंट है वो स्टेट लिस्ट में आता है मामला, ठीक है। तो क्योंकि अब सेंट्रल गवर्नमेंट एक नेशनल अथॉरिटी बनाना चाहती है तो somewhere it violates the principle of federal structure, ऐसा कंसर्न रेस किया गया। देखो इन दिनों ये फेडरल स्ट्रक्चर कई मुद्दों पे आया है, चाहे वो बीएसएफ की पावर्स बढ़ाने को लेकर के हो, चाहे वो डैम वाला मैटर हो, ठीक है। तो कई जगह पर ऐसी बात आई है कि चाहे वो सीबीआई वाला इश्यू हो, तो कहीं ना कहीं स्टेट गवर्नमेंट्स कहती है कि जो गवर्नमेंट है they are trying to attack the federal structure, तो ये भी अपने आप में एक अलग इश्यू है। बट फिलहाल हम dam safety bill के बारे में बात करें, it is definitely the need of the hour, ठीक है, जिसको केटर किया गया है, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट बिल है। बाकी और बहुत सारे बिल्स हैं जो हम अपने हिंदू एडिशन में कवर करेंगे विंटर सेशन को लेकर के। एंड अगले हफ्ते फिर किसी नए इश्यू के साथ मिलेंगे। Till then take care, good bye and keep reading.